और आइए नजर डालते हैं अब जयपुर से प्रकाशित अधिकांश समाचार पत्रों की आज की सुर्खियों पर। जयपुर से प्रकाशित अधिकांश समाचार पत्रों ने पेरिस ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के कांस्य पदक जीतने, जैवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा के सिल्वर जीतने, संसद में वक्फ बोर्ड संशोधन विधेयक पेश होने की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। पेरिस ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के इस वर्ष फिर कांस्य पदक जीतने की खबर को राजस्थान पत्रिका ने हॉकी में हनक शीर्षक से मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। खबर के अनुसार टोक्यो ओलंपिक 2020 के बाद पेरिस ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम ने फिर से कांस्य पदक हासिल किया है। वहीं समाचार पत्र द्वारा टीम के गोलकीपर पी आर श्रीजेश के इस मैच के साथ संन्यास लेने की घोषणा की खबर को भी प्रकाशित किया गया है। दैनिक भास्कर ने भी ओलंपिक में हॉकी टीम को ब्रोंज जीतने के साथ जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा को सिल्वर जीतने की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार हॉकी और जेवलिन में मेडल मिलने के बाद पेरिस ओलंपिक में भारत की मेडल संख्या पाँच हो गई है। राजस्थान पत्रिका ने कल संसद में वक्फ बोर्ड संशोधन विधेयक पेश किए जाने की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार केंद्रीय अल्पसंख्यक मंत्री किरण रिजिजू द्वारा लोकसभा में वक्फ बोर्ड संशोधन विधेयक पेश किया गया। इसको लेकर लोकसभा में विपक्ष द्वारा हंगामा किया गया, जिसके फलस्वरूप प्रावधानों पर विरोध के बाद बिल को जेपीसी भेज दिया गया। आगामी स्वतंत्रता दिवस को लेकर दैनिक भास्कर द्वारा स्वतंत्रता सेनानियों को समर्पित आजादी के नौरस नाम से लेख प्रकाशित किया गया है। समाचार पत्र द्वारा लेख में शहीद उधम सिंह की प्रेरक कहानी सहित स्वतंत्रता संग्राम में दिए गए उनके योगदान पर भी प्रकाश डाला गया है। दैनिक नवज्योति ने आरबीआई द्वारा यूपीआई से भुगतान सीमा को बढ़ाकर पाँच लाख करने की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने मौद्रिक नीति समिति की बैठक में यूपीआई भुगतान की सीमा को एक लाख से पाँच लाख करने की घोषणा की। समाचार पत्र द्वारा इस घोषणा से ग्राहकों को होने वाली सुविधा पर भी प्रकाश डाला है। पंजाब केसरी ने मुकुंदरा और रामगढ़ टाइगर रिजर्व को विकसित करने हेतु नौ बाघ बागिन छोड़े जाने की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के प्रयासों से कोटा बूंदी के दोनों टाइगर रिजर्व को यह सौगात मिलेगी। खबर में प्रयास से टाइगर रिजर्व और पर्यटन को होने वाले फायदों पर भी प्रकाश डालते हुए एक्सपर्ट व्यू को भी प्रकाशित किया गया है।
अंग्रेजी समाचार पत्र द इंडियन एक्सप्रेस द्वारा लोकसभा में पेश किए गए वक्फ बोर्ड संशोधन बिल पर व्याख्यान लेख प्रकाशित किया गया है। समाचार पत्र द्वारा केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू द्वारा पेश किए गए संशोधन विधेयक सहित पुराने कानून के मायनों, वक्फ बोर्ड में प्रस्तावित बदलावों सहित वक्फ बोर्ड के कार्यों पर भी प्रकाश डाला गया है। द टाइम्स ऑफ इंडिया ने विभिन्न ग्रीनफील्ड एक्सप्रेस वे के माध्यम से राजस्थान में हो रहे प्रगतिशील विकास की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार कोटपुतली किशनगढ़, बीकानेर कोटपुतली, ब्यावर भरतपुर सहित नौ ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे और ई वे के माध्यम से राजस्थान के विकास को गति मिलेगी। समाचार पत्र द्वारा इस योजना पर डिप्टी सीएम दिया कुमारी के बयानों को भी प्रकाशित किया गया है। मौद्रिक नीति समिति द्वारा वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए जारी किए गए विकास पूर्वानुमान की खबर को अंग्रेजी समाचार पत्र द इकोनॉमिक टाइम्स ने प्रमुखता से प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार वित्त वर्ष 2024-25 की पहली तिमाही में विकास पूर्वानुमान सात दशमलव एक प्रतिशत, वहीं दूसरी तिमाही में मुद्रास्फीति अनुमान चार दशमलव चार प्रतिशत बताया गया है। तो ये थी जयपुर से प्रकाशित आज के समाचार पत्रों की सुर्खियां।